आपके तालाब में पल रही मछलियों का कम ग्रोथ होने का एक प्रमुख कारण है डेंसिटी का हाई होना। चाहे आप आईएमसी का पालन कर रहे हो या कैटफिश में आप पंगास प्यासी का पालन कर रहे हो, डेंसिटी सही रहेगा, मछली का ग्रोथ अधिक आएगा। दोस्तों स्वागत करते हैं अपने YouTube channel fish farming and seeds पर। मेरा नाम बबलू सिंह, सारे लोग जानते हैं इस नाम को। यूट्यूब पर हम आपके लिए ज्ञानवर्धक वीडियो डालते रहते हैं। कल का वीडियो था जिस पर हम तीन चार पॉइंट पर चर्चा किए थे, जिसमें एक पॉइंट था कि आप असफल क्यों हो जाते हैं। उसमें से एक पॉइंट था कि डेंसिटी पर आप ख्याल नहीं रख पाते हैं। डेंसिटी का मतलब है कि कितने बड़े आकार का आपका तालाब है। अब होता यह है कि छोटे आकार के तालाब वाले भी, जिनका मात्र पाँच हज़ार स्क्वायर फीट का तालाब होता है, जिनका दो हज़ार स्क्वायर फीट का तालाब होता है, वे शौक पाल लेते हैं कि हम आईएमसी मछली का कल्चर करें, अपने तालाब में रोहू, कतला, grass carp, silver carp का पालन करें। इसी को हम कार्प कहते हैं और इंडियन मेजर कार्प कहते हैं। कतला जिसे भाकुर के नाम से जाना जाता है, रोहू और मृगल इंडियन मेजर कार्प, कार्प में विदेशी कार्प में सिल्वर कार्प, ग्रास कार्प और कॉमन कार्प। तो इनके लिए कम से कम जो तालाब आपका होना चाहिए वह एक एकड़ प्लस हो, यानी चौवालीस हज़ार स्क्वायर फीट से ऊपर का तालाब हो, आप अच्छा ग्रोथ लेंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वह डेंसिटी के विषय में है। डेंसिटी डिपेंड करता है, बहुत सारे लोग दिए हुए नंबर पे कॉल करते हैं, बच्चा मंगवाते हैं, तो वो हमसे पूछते हैं कि सर इसमें एक एकड़ में हम कितना बच्चा डालें या फिर हाफ एकड़ में हम कितना बच्चा डालें। उनके लिए यह वीडियो ज़्यादा उपयुक्त है जिनको पता नहीं है कि एक एकड़ में कितना बच्चा डालें। पहले तो आपको ये नॉलेज होना चाहिए कि एकड़ का साइज कितना होता है। कट्ठा से नहीं मतलब है, बिस्सा से मतलब नहीं है, हम अनेकों वीडियो में बताते हैं, स्क्वायर फीट से मतलब है। स्क्वायर फीट में लगभग चौवालीस पैंतालीस हज़ार स्क्वायर फीट होगा। इस, इसका मतलब है कि आपका तालाब एक एकड़ का है। अगर नब्बे हज़ार पंचानवे हज़ार के आसपास का तालाब है स्क्वायर फीट का, तो आपका दो एकड़ हो गया। आप चौवालीस पैंतालीस हज़ार स्क्वायर फीट से कैलकुलेट कर लेंगे और तालाब को मापेंगे अवश्य, और फिर आप उसका एरिया निकालेंगे, फिर एकड़ निकालेंगे। कोई भी यूट्यूबर, दूसरा हम बताना चाहते हैं कि जब हम आप लोगों से बात होती है, आपसे पूछते हैं तो आप बताते हैं कि पचास के जी, अस्सी के जी और दो कुंटल बच्चा डाले हैं। ऐसा कतई नहीं करना है। बच्चा जब भी डालिए आप गिन करके बच्चा डालिएगा, तो डेंसिटी का ख्याल रखिएगा, बच्चा गिन करके डालिएगा तभी ग्रोथ आएगा। जब आप कहीं जाते हैं आपके आसपास से हमसे बच्चा नहीं मंगवा करके आप अपने आसपास से बच्चा ले लेते हैं, वहाँ जाते हैं, वे बच्चा आपको बेच देता है, आपको पता नहीं होता है कि कितना बच्चा डालना चाहिए। तो यह वीडियो आप देखेंगे, ध्यानपूर्वक सुनेंगे, आपको आइडिया मिलेगा। आप उतना ही बच्चा मंगवाएं। लेने के लिए आप हमसे नहीं भी लेते हैं, आप अपने नज़दीकी हैचरी से बच्चा उठा लेते हैं, आपको यह ज़रूर पता होना चाहिए कि एक किलो में वह कितना बच्चा दे रहा है। बेशक आप किलो से ही लीजिए, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि एक किलो में कितना बच्चा है, यानी कितने लाइन का बच्चा आपको दे रहा है। अब हम बात करते हैं एकड़ के विषय में डेंसिटी के लिए। एक एकड़ में जब आप फिंगर साइज यानी तीन इंची से ऊपर का अंगुलिकाएँ जिसको बोलते हैं, आपके बीच वाले अंगुली से कुछ बड़ा बच्चा आप तालाब में स्टॉक करते हैं, कहीं से खरीद करके लाते हैं या अपने नर्सरी तालाब से आप कल्चर वाले तालाब में ट्रांसफ़र करते हैं, उस पोजीशन में पाँच हज़ार बच्चा आईएमसी का डालना है, जिसमें भाकुड़ कतला का आपको चालीस परसेंट बच्चा डालना है। मिडिल लेयर के लिए रोहू मछली का आपको तीस परसेंट डालना है। हो सकता है ग्रास का भी बच्चा मिले तो आप उसमें कुछ ऐड करिएगा, तो तीस परसेंट से कम आप रोहू कर लीजिएगा। सपोज आप पंद्रह परसेंट रोहू कर लीजिए, पंद्रह परसेंट ग्रास कार्प कर लीजिए। ये दोनों मिडिल लेयर में रहने वाली मछलियाँ हैं। तीसरा कॉमन कार्प या फिर मिडिगल, अगर सिर्फ आप मिडिगल रखते हैं तो तीस परसेंट रखिए, अगर दोनों रखना चाहते हैं मिडिगल और अमूर कार्प या फिर कॉमन कार्प, तो दोनों को आप डिवाइड कर दीजिए पंद्रह पंद्रह परसेंट में, या फिर मिडिगल को आप बीस परसेंट रखिए, दस परसेंट कॉमन कार्प को रखिए। इतना ही बच्चा जब फिंगर लिंग साइज का रखते हैं तो फिंगर लिंग आपको अंगुलिकाएँ पाँच हज़ार से थोड़ा भी ज़्यादा बच्चा स्टॉक नहीं करना चाहिए, तब आपका डेंसिटी मेंटेन होगा। जब आप हमसे बच्चा मंगाते हैं, हमसे पूछते हैं, तो हम बताते हैं चूँकि हम एक इंची साइज वाला बच्चा देते हैं, या चूँकि आपके पास नर्सरी तालाब होता नहीं है, आप इसको कल्चर वाले में डाल लेते हैं, तब हम आपको एडवाइस करते हैं कि सात से आठ हज़ार आप फ्राई साइज का बच्चा जो हम अवेलेबल कराते हैं आपके रेलवे जंक्शन तक, जब आप दिए हुए नंबर पे हमको कॉल करते हैं, तो उस पोजीशन में सात से आठ हज़ार बच्चा हम आपको डालने के लिए एडवाइस करते हैं। क्योंकि कुछ परसेंट बच्चा उसमें से कुछ पक्षियाँ ले उठती हैं, कुछ तालाब में रहने वाली, चूँकि आप कल्चर वाले में डाल रहे हैं तो उसमें मेढक भी होगा आपके तालाब में, उसमें सांप भी होगा, तो कुछ पर, कुछ परसेंटेज बच्चा आपका डैमेज करेगी। हाँ, ये दिमाग से आप निकाल दीजिए, अगर आपके तालाब का पानी ठीक ठाक है तो बच्चा गलता नहीं है। परंतु आप ये प्रयास करिए कि आप हमसे जो बच्चा मंगवाते हैं वह अपने नर्सरी तालाब में बड़ा करिए और फिंगर साइज ही नहीं करिए, उसको 50 ग्राम तक जाने दीजिए, फिर कल्चर वाले तालाब में डालिए। अगर आप कल्चर वाले तालाब में 50 ग्राम के साइज का बच्चा डालते हैं, यानी फिंगर साइज से बड़ा बच्चा आप डालते हैं, तो उस पोजीशन में आप 4000 बच्चा ही डालिए। और अगर आप उससे भी बड़ा बच्चा डालते हैं, आप 100 ग्राम से ऊपर का बच्चा डाल देते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो 100 ग्राम के ऊपर का साइज़ का बच्चा डाल लेते हैं, उनके पास तैयार रहता है नर्सरी वाला तालाब में वे तैयार रखते हैं, तो उस पोजीशन में 500 बच्चा और कम डालिए। क्योंकि जैसे जैसे आप बच्चे का साइज़ बढ़ाते जाते हैं, तालाब में जो नुकसान होता है आपके बच्चों का, पक्षियों द्वारा, मेढकों द्वारा, सांपों द्वारा, यह बड़ा बच्चा जब आप डालते हैं तो वह मोर्टेलिटी नहीं आती है, नुकसान नहीं जाता है। तो इसके लिए आपको डेंसिटी कम करना पड़ेगा। आप फ्राई साइज डालिएगा तो सात आठ हज़ार डालिए, उसी तरह से सौ ग्राम का बच्चा डालते हैं तो चार हज़ार ही डालिए, पैंतीस सौ ही डालिए।
तब आप देखिए कि ग्रोथ किस तरह से आता है। तालाब में प्लैंकटन का कमी नहीं हो पाएगा और आपकी मछलियों का ग्रोथ बेहतर आएगा, कम समय में सुंदर ग्रोथ आएगा। और कुछ मेडिसिन का भी प्रयोग करते रहिए। तालाब में प्रोबायोटिक्स डलवाइए, तालाब में ग्रोथ वाली हाइपर ग्रोथ डलवाइए। प्लैंकटन बनाते हैं तालाब में तो बगैर ईस्ट पाउडर का आपका जो भी विधि से प्लैंकटन बनाते हैं, बहुत सारे लोग हमारे वीडियो देख करके, चैनल का वीडियो देख करके फर्मेंटेशन करते हैं, होममेड फीड मिलाते हैं, बनाते हैं। लेकिन आपसे शिकायत है कि आप बगैर ईस्ट पाउडर का गाय का गोबर, सरसों की खली और कितना भी जो भी वीडियो में हम बताते हैं उसका प्रयोग करते हैं, लेकिन आप बहुत कम ही लोग हैं जो ईस्ट पाउडर मिलाते हैं, बहुत कम ही लोग हैं जो उसमें मिनरल मिक्सर मिलाते हैं। तो प्लीज़ ये दो चीज़ आप हमसे मंगवाइए दिए हुए नंबर पे कॉल करके। और जो भी आप होममेड फीड बनाते हैं, फर्मेंटेशन करते हैं प्लैंकटन तैयार करने के लिए, ईस्ट पाउडर अवश्य मंगवाइए। बच्चा मंगाने के लिए आप दिए हुए नंबर पे कॉल करिए। अमूर कॉमन कार्प का स्पॉन साइज का बच्चा भी अवेलेबल है, फ्राई साइज एक इंची वाली भी बच्चा अवेलेबल है। और सीजन आरंभ होने वाला है फरवरी मार्च से, तो आप पंगास का, जिसे जासर के नाम से जानते, प्यासी के नाम से जानते, जिन लोगों को चाहिए होगा बीज तो दिए हुए नंबर पे वो भी कॉल करके अपना बच्चा हमसे मंगवा सकते हैं। और प्यासी को खिलाने के लिए 1.2 एफ सी आर वाला जेके फिश फीड का डीलरशिप लेने के लिए, या किसान आप हैं तो अपने मछलियों को खिलाने के लिए दिए हुए नंबर पे कॉल के करके हमसे बात कर सकते हैं। या तो आप डीलरशिप लीजिए या फिर फीड हमसे मंगवाइए। बहुत बहुत धन्यवाद।